Rajyasabha चुनाव में ये तय है कि bjp की तरफ से jyotiradityascindia राज्यसभा जाएंगे और congress की तरफ से भी यही निर्देश है कि digvijaysingh को वरीयता दी जाए। इसके बावजूद digvijaysingh खौफजदा हैं। डर इस बात का है कि कहीं उन्हीं की पार्टी के विधायक उन्हें धोखा न दे जाएं। वैसे भी bjp के शगुफे के बाद खुद congress के कुछ नेता दबी जुबान में दलित प्रत्याशी को आगे बढ़ाकर वोट देने की बात कर रहे हैं। पर digvijaysingh के डर की वजह कुछ और ही है और ये वजह इतनी बड़ी है कि digvijaysingh ने खुद ही राज्यसभा चुनाव के नियमों को बदल दिया है। ऐसी खबरें हैं कि digvijaysingh congress के सभी विधायकों को एक साथ राज्यसभा नहीं आने देंगे। वैसे अपने राजा बाबू के लिए congress ने इतना तो कर ही दिया है कि जीत के लिए बावन वोट की जरूरत है, लेकिन digvijaysingh को चौवन विधायक वोट करेंगे और बाकी phoolsinghbaraiya को। पर सुनने में आया है कि digvijaysingh इतने पर भी संतुष्ट नहीं हैं, इसलिए उन्होंने विधायकों को दो अलग-अलग पाली में ले जाने का फैसला किया है। यानी congress के जो विधायक दिग्गी राजा को वोट करने वाले हैं वो पहले पहुंचेंगे और उसके बाद बरैया को वोट करने वाले विधायक जाएंगे। पर इतना डर किस बात का? जब उनको पहले वोट करने का निर्देश है तो digvijaysingh क्यों डरे हुए हैं? ये डर phoolsinghbaraiya का नहीं, उस सबोटाज का है जिसका डर इस चुनाव में शुरू से बना हुआ है। digvijaysingh ही नहीं, पूरी congress को डर है कि कुछ विधायक उन्हें धोखा न दे जाएं। खबर तो ये भी है कि कुछ समय से kamalnath और digvijaysingh के बीच भी सब कुछ ठीक नहीं चल रहा और खुद kamalnath digvijaysingh का करियर बिगाड़ने पर तुले हैं। अगर वाकई ऐसा है तो दिग्विजय का ये डर लाजमी ही है, जिससे निजात तो उन्हें राज्यसभा के नतीजों के बाद ही मिल सकेगी।
ताज़ा खबरों के लिए log in, subscribe, like, share करें W W dot news live M P dot com.